दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं BYJU'S Exam Prep GATE and ESE Hindi YouTube channel पर। सीरीज चल रही थी हमारी सॉइल मैकेनिक्स की, जिसमें मैंने आप सबसे वादा किया था कि पहला चैप्टर पूरा कंप्लीट पटक दूंगा। उसमें हमने ओरिजिन ऑफ सॉइल्स पढ़ा, फिर उसके बाद हमने फेज डायग्राम पढ़ा, फेज डायग्राम के अलग-अलग पैरामीटर्स पढ़े, वॉइड रेशियो, पोरोसिटी, ये सब। उसके बाद उनके बीच के रिलेशनशिप पढ़े और उसके बाद हमने पढ़ा यूनिट वेट और वाटर कंटेंट का determination, pycnometer method, calcium pycnometer method, oven dry method, water displacement method, core cutter method, sand replacement method. ये आप में से मैक्सिमम लोग जानते थे, नहीं तो कल जान गए होंगे। लेकिन infrared red method, calcium carbide method, ये वाटर डिस्प्लेसमेंट मेथड, ओके, आपके पास जो रेडियो एक्टिव मटेरियल था, कल मैंने आपको दिखाया था, वो एमिट कर रहा था रेडिएशन, वहां से यूनिट वेट और वाटर कंटेंट निकालना, रेडिएशन मेथड, ये सब बच्चे कल जाने होंगे। तो उम्मीद करता हूं आप स्वस्थ होंगे, मजे में होंगे। और उसी सीरीज में आज हम पढ़ने वाले हैं जितना भी अभी तक पढ़ा था Soil Properties, पैरामीटर्स, उनके बीच का रिलेशनशिप, यूनिट वेट और वाटर कंटेंट डिटर्मिनेशन, जितना भी अभी तक इस सीरीज में पढ़ा है उन सारी चीजों के न्यूमेरिकल्स इस पर्टिकुलर सेशन में होंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि वन स्टॉप सोल्यूशन होने वाला है for all engineers, civil engineers. उसके बाद आगे चलता हूं मैं दोस्तों। अगर आप पहली बार यहां पर आए हैं इस चैनल पर, मेरे को नहीं जानते हैं, तो मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम है Abhinav Negi, having 10 plus years of teaching experience, done my MTech from IIT Delhi in geotechnical engineering, वही सब्जेक्ट हम अभी पढ़ भी रहे हैं। Got All India rank 164 in 2012, you have to score better rank than this. Mentored more than 20,000 students in offline for more than 8,000 hours. Okay, subscribe कर लेना, वन स्टॉप सोल्यूशन होने वाला है, चाहे वो आपके पास हो सिविल इंजीनियर्स के टेक्निकल सॉल्यूशंस, चाहे वो हो आपके पास न्यूमेरिकल सेशंस, या चाहे वो आपके पास हो important updates regarding job, one stop solution होने वाला है। तो आप सब्सक्राइब कर लेना सबके सब, अभी तक नहीं किया है तो। और एक बहुत ही सुपर डुपर आपके पास एक वर्कशॉप होने वाली है एट्थ मई को 12:30 पीएम पर। Okay, Ashutosh sir IIT BHU alumnus, ये आपको लेंगे और बताएंगे कि कैसे आप एस कर सकते हैं, कैसे आप गेट फतह कर सकते हैं in your first attempt. Okay दोस्तों, आप जो भी मैं यहां पढ़ा रहा हूं उस सारे के सारे इस, इस नई इस सीरीज में क्या है नया? नया ये है कि पीडीएफ तो हमेशा देते ही थे सिविल बाय अभिनव सर पर, civil by Abhinav sir Telegram पर पीडीएफ तो मिलता ही था, लेकिन इस सीरीज में मैं असाइनमेंट भी देने लग गया हूं। हर एक क्लास के बाद आपको सिविल बाय अभिनव सर में असाइनमेंट मिल जाता है। आज भी मैं क्लास के दौरान ही असाइनमेंट दे दूंगा रिगार्डिंग टुडेज क्लास, आज के क्लास के दौरान ही दे दूंगा assignment civil by Abhinav sir पर। असाइनमेंट वो एक नया तरीका निकाला है बच्चों को हेल्प करने का, पर्टिकुलरली जो उस वीडियो में पढ़ाया जाता है एग्जैक्टली वैसा ही आपको असाइनमेंट में कन्वे कर दिया जाता है।
ओके दोस्तों, कल ईद की छुट्टी, आप सबको ईद मुबारक। कल कोई क्लास नहीं रहेगा। फोर्थ मई को नेक्स्ट क्लास रहेगा सी एनालिसिस, उसके बाद सेवंथ मई को रहेगा हाइड्रोमीटर और पिपेट मेथड। ओके, तो कल क्लास रहेगा आपके पास, कल सॉरी कल ईद वाले दिन कोई क्लास नहीं रहेगा। Next class will be on fourth, then on seventh. तो आप पढ़ते हैं न्यूमेरिकल वाला क्लास। उससे पहले इस सीरीज में नया क्या है दोस्तों, आपके पास कॉन्सेप्ट न्यूमेरिकल तो चलो थे ही, full coverage of first chapter है, आप, आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा, आप सारे असाइनमेंट सॉल्व करते गए, जैसे कि सिमन सिंह हर एक दिन हर एक क्वेश्चन का आंसर जो भी मैं असाइनमेंट दे रहा हूं वो कर रहे हैं। तो असाइनमेंट इसमें एक नया मिल रहा है। और डाउट मैंने आपको बता ही दिया है कि दो बजे के आसपास आप कभी भी दिन में मेरे से टेलीग्राम पे डाउट पूछ सकते हैं, मैं एक्टिव रहूंगा। ठीक है, पहला चैप्टर अभी कंप्लीट हो रहा है, इसके बाद जब भी मैं सॉइल मैकेनिक्स दोबारा यूट्यूब पर इसी हिंदी चैनल में पढ़ाऊंगा तो सेकंड चैप्टर से स्टार्ट कर देंगे आप सबके लिए। ठीक है, तो डेली असाइनमेंट है ये दोस्तों। ये मैं दो तरीके की पीडीएफ दे रहा हूं, ये जो बोर्ड पे लिखता हूं वो तो सब देते ही है, मैं भी दे रहा हूं, लेकिन दोस्तों, लेकिन साथियों, जो भी मैं पढ़ा रहा हूं उससे एक असाइनमेंट भी बना रहा हूं जिसमें आपके पास सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो उसी पर्टिकुलर चीज के रिगार्डिंग होंगे, उसी पर्टिकुलर टॉपिक के होंगे जो मैं लेक्चर वन में पढ़ाया था। असाइनमेंट लेक्चर वन का अभी भी टेलीग्राम में होगा, सिविल बाय अभिनव सर में टेलीग्राम लिंक मैंने दे दिया है। जो लेक्चर टू में टू में पढ़ाया था उसी का असाइनमेंट लेक्चर टू में दिया, जो लेक्चर थ्री में पढ़ाया था उसी का असाइनमेंट लेक्चर थ्री में दिया है। रेडी है सब क्वेश्चंस करने के लिए? फटाफट से आते हैं क्वेश्चंस पर। कॉप देखो, आज का सेशन प्योरली न्यूमेरिकल होने वाला है। आज से पहले जो भी मैं सेशन पढ़ा रहा था आपको दोस्तों, तो मैं उस सेशंस में आपको कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा था, फिर उसको न्यूमेरिकल करा रहा था, फिर असाइनमेंट दे रहा था। ठीक है, आज का सेशन प्योरली न्यूमेरिकल होने वाला है। डायरेक्ट वैसे ही क्वेश्चंस मैं आपको देने वाला हूं जैसे एग्जाम में आएंगे, तो please be very very attentive. ठीक है, गुड इवनिंग प्रशांत, सब कैसे हैं? एक बार फटाफट से बता देना कमेंट सेक्शन में, सब सही है? तो क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला question, in a soil three phase diagram, एक सॉइल थी, थ्री फेज डायग्राम था, सॉलिड भी था, वाटर भी था, गैस भी था। ध्यान से कॉपी पेन निकाल लेना भाई सबके सब। वाकई में अगर इस सेशन से फायदा लेना है तो कॉपी पेन निकाल लेना। अब इसमें one fourth of the total solid था, इसमें सॉलिड था, कोई दिक्कत नहीं, इसमें पानी भी था, थ्री फेज कह रहा है ना तो सब कुछ ही होगा, थ्री फेज कह रहा है ना सब कुछ ही होगा। और टोटल वी वॉल्यूम मैं इसका कह देता हूं वी, टोटल वॉल्यूम इसका है वी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद total volume one third is the total volume is filled with air, one fourth इसका भरा है एयर से, तो एयर का है V by four, okay, V by three है वाटर का, तो सॉलिड का कितना होगा, टोटल में से इनको माइनस कर दो, V by four plus V by three, ओके, ये क्या है भाई, ये क्या है, ये क्या है? वॉइड्स। वाटर और एयर मिला के क्या कहते हैं? वाटर और एयर मिला के क्या कहते हैं? वॉइड्स कहते हैं। तो ये v माइनस इन दोनों को ऐड करोगे twelve LCM, seven V by twelve आ जाएगा, सेवन वी बाई ट्वेल्व आ जाएगा। तो ये आपके पास आएगा फाइव वी बाई ट्वेल्व, ठीक है। ये वॉइड्स हैं, सेवन वी बाई ट्वेल्व आपके पास है वॉइड्स, ओके। तो ये आपके पास आ गया फाइव वी बाई ट्वेल्व, ठीक है। अब यहां से कहानी क्या पूछी है भाई साहब ने, कोई बहुत तीस मार्क का क्वेश्चन नहीं पूछ लिया, वॉइड रेशियो पूछना है। तो वॉइड रेशियो क्या हो जाएगा? Volume of voids, volume of voids कितना था? Seven V by twelve divided by volume of solids, that is five V by twelve. यहां से आपके पास वॉइड रेशियो आ जाएगा सेवन बाई फाइव, यहां से वॉइड रेशियो आ जाएगा सेवन फाइव बाई फाइव। और पोरोसिटी पूछा होता, पोरोसिटी पूछा होता तो कैसे निकालते हैं? Volume of voids by total volume. बिल्कुल नरेश मीना, एक्सीलेंट। पोरोसिटी कितना होगा जल्दी बताओ भाई, पोरोसिटी कितना होगा जल्दी बता दो। पोरोसिटी, अगर पोरोसिटी पूछा होता तो वो होता है volume of voids by total volume. तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स कितना है? Seven V by twelve divide by total volume V, तो ये सेवन बाई ट्वेल्व आता, ये पोरोसिटी होता, लेकिन पोरोसिटी, लेकिन पूछा है वॉइड रेशियो, ठीक है। बिल्कुल शानदार, एक्सीलेंट एक्सीलेंट, बहुत ही बच्चों ने सही जवाब दिया है। आगे चलते हैं यहां से, एक बार वीडियो को यार प्लीज, पूरा मेहनत कर रहा हूं दिन भर आपके लिए, दिन भर आपके लिए दोस्तों, दिन भर आपके लिए दोस्तों एक असाइनमेंट बनाता हूं, वो असाइनमेंट टेलीग्राम पे भी देता हूं, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी ईमानदारी से जो लेक्चर देख रहे हैं उसके बाद असाइनमेंट भी सॉल्व करते हैं कि नहीं करते हैं। जिस लोग ने रोज रात को दस बजे मेरा सेशन देख रहे होंगे और उसके बाद असाइनमेंट सॉल्व कर रहे होंगे, यकीन मानिए दोस्तों बेहतरीन तरीके से उनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। थोड़ा एफर्ट आपको भी डालना पड़ेगा दोस्तों। मैं असाइनमेंट बना रहा हूं, मेहनत कर रहा हूं, बेटर प्रेजेंटेशन में आपको चीजें समझा रहा हूं, लेकिन उस असाइनमेंट को सॉल्व करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। थोड़ा सा, मैं बहुत ज्यादा ट्रिकी तो नहीं कर रहा हूं, हल्का सा हल्का सा ट्रिकी क्वेश्चन है, लेकिन मेरे को पूरी उम्मीद है कि आप लोग इसको बना देंगे। A soil has a bulk density 2.24 gram per cc, okay, and a water content of 12%. ध्यान समझना, बात को ध्यान से समझना। ये है सॉलिड, फिर कुछ होगा वाटर और कुछ होगा एयर, ध्यान से समझना बहुत ज्यादा, ठीक है। अब ये वाला चीज है भैया वेट ऑफ सॉलिड, और वाटर कंटेंट कितना है? बारह परसेंट। वाटर कंटेंट कितना है? बारह परसेंट। भाई वाटर कंटेंट क्या होता है? Weight of water by weight of solid. तो वेट ऑफ वाटर कितना हो जाएगा? Water content into weight of solid. तो वाटर कंटेंट कितना है? बारह परसेंट, तो point one two into W S, कोई दिक्कत नहीं, ओके। और ये टोटल वॉल्यूम कुछ होगा वी। अब इसकी डेंसिटी कितनी रहेगी भाई? ये ग्रीन वाला मैं अभी इस वाले की बात कर रहा हूं, इस वाली कहानी की बात कर रहा हूं मैं अभी, ये वाली कहानी की बात कर रहा हूं, आगे वाली कहानी पे नहीं गया हूं भाई, अभी आगे वाली कहानी पे नहीं गया हूं। तो इसकी डेंसिटी क्या होगी? मास बाय वॉल्यूम। बच्चे बच्चे को पता है, बच्चे बच्चे को पता है, गली गली में शोर है, बच्चे बच्चे को पता है कि डेंसिटी होती है मास बाय वॉल्यूम। इस डब्ल्यू को मास समझ लो आप, ओके। तो यहां से ये हो जाएगा 1.12 W S divided by volume मतलब वी। ये कहानी सारी की सारी वो ग्रीन वाली लाइन तक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ध्यान से समझना बातों को। इसके बाद अब सॉइल हल्की सी पार्शियली ड्राई करिए, शब्द ध्यान समझना भाई, शब्द की गहराइयों पे जाना। पार्शियली ड्राई किया, पूरा ड्राई नहीं कर दिया है, पार्शियली ड्राई किया है। और कहां तक किया है? 2.12 ग्राम पर सीसी तक, पार्शियली, पूरा ड्राई नहीं कर दिया है। और वॉइड रेशियो सेम है, मतलब उसकी अभी भी वॉल्यूम सेम है, सॉलिड सेम रहता ही है, और वॉइड रेशियो सेम है मतलब वॉइड्स भी सेम है। अब ये पहली ग्रीन वाली कहानी थी ये, अब ब्लू वाली कहानी कर रहा हूं। मेरे को ये अब है कुछ पार्शली ड्राई किया गया है इसको, सॉलिड तो उतना ही रहेगा, ओके। आपके पास ये रहेगा weight of solid, water content मेरे को नहीं पता कितना है, तो इसका नया डब्ल्यू डैश मान लेता हूं इंटू वेट ऑफ सॉलिड, लेकिन वॉइड्स चेंज नहीं हुए तो वॉल्यूम अभी भी सेम है। और अब जो डेंसिटी इस ग्री ब्लू वाले की होगी वो होगी मास बाय वॉल्यूम, तो ये होगा W S one plus W dash by volume, और ये वैल्यू है 2.12। यहां से किसी को कोई दिक्कत नहीं, नरेश मीना बेहतरीन यार। उसके बाद मैं यहां से आगे चलता हूं, डब्ल्यू एस बाई वी की वैल्यू देखो क्या लिख सकता हूं, रो बाय 1.12। रो कितना था इसका, रो कितना था इसका 2.24, हरे वाले का रो कितना था 2.24। तो यहां से मैं देखो क्या लिख सकता हूं, यहां से मैं डब्ल्यू एस बाई वी को लिख सकता हूं 1.12, डब्ल्यू एस बाई वी को लिख सकता हूं मैं 2.24, 2.24 अपॉन 1.12। कोई दिक्कत नहीं, ये 1 पॉइंट, ये कितना आएगा, 2 वैल्यू आएगी इसकी। देखो कैलकुलेशन भी आसान दे रखी है उन भाई साहब ने। गुड मॉर्निंग राम, कहाँ थे अभी तक? ओके, 1.12 डिवाइड बाय 2.24 आपके पास 224 बटे 112, ये आ जाएगा 2। अच्छा, तो डब्ल्यू एस बाई वी की वैल्यू 2 है, मतलब ये वाली वैल्यू टोई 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 टोई, इसकी वैल्यू 2 है। और रो कितना है यहाँ पे, रो कितना है यहाँ पे ब्लू वाला 2.12, 2.12 is equal to 2 1 plus W dash, ठीक है। यहां से 2 से डिवाइड करो तो 1.06, 1.06 is equal to 1 plus W dash, तो डब्ल्यू डैश 6% आ जाएगा। बेहतरीन तरीके से, मजा आया कि नहीं आया? शेयर कर दो यार एक बार मैक्सिमम दोस्तों तक, मजा आया कि नहीं आया? आगे और मजेदार क्वेश्चन कराऊंगा, आगे भाई और मजेदार क्वेश्चन कराऊंगा, बस आपका साथ चाहिए और कुछ नहीं। जल्दी से बोलो समझ आया कि नहीं?
एक बार सारे के सारे कमांडो, सारे के सारे चैंपियन, समझ आया कि नहीं? ओके, गामा भी, हाँ उससे भी कर सकते हैं, मैं फॉर्मूले से नहीं किया ना, मैं फेस डायग्राम से कर लिया भाई, मैं फॉर्मूले से नहीं किया, मैं फेस डायग्राम से कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन लंबा है, डरना नहीं है। जो क्वेश्चन जितना ज्यादा लंबा है मतलब उतना ही ज्यादा डाटा दे रखा है उसमें, उतना ही आसानी होगी सॉल्व करने में। ओके, अब एक जगह से गड्ढा खोदा, बोरो एरिया, यहां से गड्ढा खोदा और यहां की डेंसिटी कितनी थी, यहां की ड्राई डेंसिटी कितनी थी 15, यहां की ड्राई डेंसिटी थी 15। ओके, और यहां से गड्ढा खोदा और गड्ढा खोदने के बाद यहां ले गए हम और यहां आपने एम्बैंकमेंट बना दी और एम्बैंकमेंट की डेंसिटी कितनी थी 18, ड्राई डेंसिटी यहां की 18 थी, कोई दिक्कत नहीं। अब जब यहां से तुम ले जा रहे थे ना, तो तुमने एक ट्रक लिया, महिंद्रा एंड महिंद्रा ट्रक लिया, जिसकी आपके पास कैपेसिटी 6 मीटर क्यूब थी, मतलब वो एक बार में 6 metre cube volume of soil ले जा सकता है। वहां से गड्ढा खोदा, बोरो पिट है ये, ये बोरो पिट है, बोरो पिट मतलब गड्ढा, और यहां एम्बैंकमेंट में ले गया, लाल लाल एम्बैंकमेंट में ले गया, ठीक है, लाल लाल एम्बैंकमेंट में ले गया। अच्छा, अब पूछ रहा है कितने ट्रक के चक्कर लगेंगे। अगर मेरे को यहाँ पे 100 मीटर क्यूब भरना है, यहाँ पे 100 मीटर क्यूब सॉइल एम्बैंकमेंट बनाना है, तो मेरे को कितने, कितने आपके पास ट्रक लगेंगे। सुनो, लाल वाले की बात करते हैं, एम्बैंकमेंट की बात करते हैं। रो डी होगा वेट ऑफ सॉलिड या mass of solid divided by volume 100। Rho D इसका है 18, तो आपके पास वेट ऑफ सॉलिड हो जाएगा 1800, कोई दिक्कत नहीं। वेट ऑफ सॉलिड मैंने कितनी बार बताया था, ये वाला एग्जांपल देके भी बताया था कि सॉलिड कभी भी चेंज नहीं हो सकता है। मैं मिट्टी को फैला के रख सकता हूं, उसके वॉइड्स बढ़ सकते हैं, उसके वॉल्यूम बढ़ सकता है, मैं उसको कॉम्पैक्ट करके रख सकता हूं, उसके आपके पास वॉइड्स कम हो सकते हैं, वॉल्यूम कम हो सकता है, लेकिन सॉलिड चेंज नहीं होगा। एयर चेंज हो सकता है या पानी बाहर निकल सकता है, लेकिन सॉलिड चेंज नहीं होगा। तो डब्ल्यू एस कॉन्स्टेंट रहेगा। अब मैं यही कहानी यहां क्लिक करूं तो रो डी 15 is equal to mass by volume. Dry के समय मास किसका है? सिर्फ सॉलिड का। ड्राई के समय मास किसका है? सिर्फ सॉलिड का, बाय वॉल्यूम। तो यहां से वॉल्यूम आ जाएगा 1800 बटे पंद्रह, पंद्रह एकम पंद्रह आपके एक सौ बीस आ जाएगा। मतलब यहां से कितनी सॉइल उठानी है? 120 मीटर क्यूब। यहां से कितनी सॉइल उठानी है? 120 मीटर क्यूब। एक ट्रक कितना जा सकता है? 6। तो नंबर ऑफ ट्रक कितना हो जाएगा? टोटल सॉइल उठानी है 120 मीटर क्यूब। इस, इस एक ट्रक 6, तो नंबर ऑफ ट्रक कितने लगेंगे? 20। दोस्तों अभी इससे बेहतरीन क्वेश्चन कराऊंगा, बेहतरीन, इससे तो बहुत हल्का बच्चा उल्लू चुटू मुचू टुच्चू मुच्चू क्वेश्चन है ये तो, ये तो अभी टुच्चू मुच्चू क्वेश्चन है, अभी इससे बेहतरीन वाला कराऊंगा भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 पे आ जाते हैं। इसका थोड़ा सा आपको मेरे को कॉन्सेप्ट, तो कौन सा कलर लूं, कौन सा कलर लूं, इसका थोड़ा सा मेरे को कॉन्सेप्ट भी आपको बताना पड़ेगा।
देखो इसको छोड़ो, अभी क्वेश्चन को छोड़ो, छोड़ो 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 छोड़ो। एक टर्म होता है रिलेटिव डेंसिटी, इसको डीआर से भी रिप्रेजेंट करते हैं, इसको आईडी से भी बोलते हैं, इसको आईडी से भी रिप्रेजेंट करते हैं, आरडी से भी, डीआर से भी, इसको बोलते हैं डिग्री ऑफ पैकिंग भी। इससे पता क्या चलता है बताता हूं। ये इंपॉर्टेंट होती है कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए। भैया फाइन ग्रेन सॉइल के लिए क्यों नहीं होती है बताता हूं, कोर्स ग्रेन के लिए क्यों होती है बताता हूं, इसको डिग्री ऑफ पैकिंग क्यों होती है बताता हूं, सुन लो। ये होता है पहले E max maximum void ratio minus E upon E max minus E minimum. Maximum void ratio जो मेरे को फॉलो कर रहा है मैंने बताया था, पूरा डिराइव करके बताया था पॉइंट नाइन वन। मिनिमम का भी आपको पिक्चर से दिखाया था पॉइंट थ्री फाइव होता है। अगर कुछ नहीं एग्जाम में दे रखा है तो ये पॉइंट नाइन वन और ये मिनिमम पॉइंट थ्री फाइव लेना है, वो मैक्सिमम ही क्यों होता है डिराइव करके पॉइंट नाइन वन दिखा कर दिखा रखा है आपको। वीडियो को शेयर करते रहना सबके सब। अब सबसे पहले भाई मेरे को पता चल गया कि डी आर होता है E max maximum void ratio minus E upon E max minus E minimum. पर इसका क्या मतलब क्या है, डिग्री ऑफ पैकिंग क्या है, कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, कॉन्सेप्ट सुनो भाई। अब मेरे भाई जितना ई है इसका नेचुरल वॉइड रेशियो, ये सब तो कांस्टेंट है, ई है उसका असली वॉइड रेशियो। जितना वॉइड रेशियो कम रहेगा, मतलब उसमें हवा कम है और माल ज्यादा है, सॉलिड ज्यादा है, उतना डीआर ज्यादा रहेगा। तो डीआर से मैं पता करता हूं डिग्री ऑफ पैकिंग। अगर डीआर किसी सॉइल का ज्यादा है तो मेरे दिमाग में बात आएगी, मेरे दिमाग में बात आएगी कि उसमें वॉइड्स कम रहे होंगे, हाईली पैक रहा होगा। ठीक है, गुड नरेश, वो हाईली पैक रहा होगा। जैसे कि सब क्रिटिकल फ्लो जैसे ही आपके दिमाग में आता है, मतलब डेप्थ ज्यादा होगी पानी की और धीरे धीरे बह रहा होगा। इलाहाबाद में गंगा का पानी, डेप्थ ज्यादा होगी लेकिन धीरे धीरे बह रहा होगा। सुपर क्रिटिकल जैसे ही कोल बोले तो ऋषिकेश वाला एकदम राफ्टिंग वाला, डेप्थ कम होती है सुपर क्रिटिकल में और तेजी से भागता है, तो दिमाग में आया वो। अब मैं सुपर क्रिटिकल सब क्रिटिकल में नहीं जा रहा हूं। इस तरीके से डीआर जिस सॉइल का ज्यादा होगा मतलब ई कम है, मतलब डिग्री ऑफ पैकिंग ज्यादा है। अब ये कोर्स ग्रेन सॉइल के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि फाइन ग्रेन सॉइल में अगर, अगर आपके पास ई ज्यादा भी हो गया, ई, ई आपके पास ज्यादा भी हो गया वॉइड्स और डीआर कम भी हो गया, तो तुम ये नहीं कहते कोई लूजली पैक्ड है। ई ज्यादा हो गया और डीआर कम हो गया तो फाइन ग्रेन सॉइल में तुम लूजली पैक नहीं कह दोगे, क्योंकि वहां पे हो सकता है उनके बीच में कोहेजन हो। तो ऑल द वॉइड्स ज्यादा हो, ई ज्यादा हो, डीआर कम हो, लेकिन फिर भी उसकी डिग्री ऑफ पैकिंग अच्छी हो सकती है ड्यू टू कोहेजन। इसलिए फाइन ग्रेन सॉइल की बात नहीं करते हैं, क्योंकि वहां वॉइड से हम नहीं बता सकते हैं कि कितनी उनके बीच में बॉन्डिंग होगी, वहां पर ज्यादा वॉइड्स होने के बाद भी कोहेजन हो सकता है। ये वही कहानी हो गई ना, दूर से देखा तो गंजे खेल रहे थे, पास जाके देखा तो, कमेंट में लिखो सबके सब, दूर से देखा तो गंजे खेल रहे थे, पास जाके देखा तो, जल्दी से कमेंट में लिखो। ओके, इसके बाद डीआर कितना दे रखा है, पॉइंट फोर, और E max minus E minimum, maximum और मिनिमम का डिफरेंस कितना दे रखा है, पॉइंट थ्री।
ओके, ई मैक्स निकालना है, लूजेस्ट स्टेट में मैक्सिमम वॉइड रेशियो होगा। लूजेस्ट पूछा है ना, मतलब E max. Okay, minus E, E कितना है, नेचुरल वॉइड रेशियो कितना है, नेचुरल वॉइड रेशियो कितना है, if the relative density of a sample at a point four ये है, और ये वैल्यू कितनी है आपके पास 66.66, तो यहाँ से ये वैल्यू 66.66 मतलब 0.666 आ जाएगी, और यहाँ से आपके पास ई मैक्स आ जाएगा, यहाँ से आपके पास ई मैक्स आ जाएगा। दूर से देखा तो गंजे खेल रहे थे, पास जाके देखा तो अंडे उबल रहे थे। ओके, ई मैक्स यहाँ से आपके पास आ जाएगा, जो भी आंसर आएगा। ठीक है, इस तरीके से हम डिग्री ऑफ पैकिंग निकालते हैं। समझ गए क्या? एक बार दोस्तों आगे बढ़ते हैं, लेकिन यार हम रोज मिलते हैं, एक बार अपने अपने शहरों के नाम बताओ, सबके सब अपने अपने शहरों के नाम बताओ, एक बार जाने तो सही यार कौन कौन से शहरों से Abhinav Negi को तुम देखने आते हो। इस कमेंट बॉक्स में जल्दी से इसका आंसर भी बताओ। Bentonite is a type of gravel है क्या, सैंड है क्या, सिल्ट है क्या, क्ले है? दोस्तों बेंटोनाइट एक क्ले है, और इसमें एक और क्वेश्चन भी आ सकता है एग्जाम में, इसमें मॉन्टमोरिलोनाइट मिनरल होता है। मॉन्टमोरिलोनाइट, स्पेलिंग ठीक ठीक लगा लेना भाई, मॉन्ट स्पेलिंग गलती होगी मेरे को पता है। मॉन्टमोरिलोनाइट मिनरल होता है, पटना से है राम। ओके, तो मॉन्टमोरिलोनाइट मिनरल होता है। देखो इस मिनरल की खास बात क्या होती है ना कि दो आपस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग से जुड़े, हाँ सॉरी, दो आपस में आपके पास वीकेस्ट बॉन्ड बना रहे होते हैं, van der Waals forces, weakest bond. इसमें दो क्रिस्टल लैटिस आपस में वीकेस्ट बॉन्ड होता है। तो मेरे पास अगर कोई पानी का मॉलिक्यूल दोनों के बीच में आना चाहे तो वो आ सकता है, क्योंकि इनके बीच में ज्यादा प्यार नहीं है, तीसरा आ सकता है। जिनके दो के बीच में ज्यादा प्यार नहीं होगा तो पानी या कोई और तीसरा आदमी आएगा तो फिर दूर दूर जाएंगे, तो वॉल्यूम बहुत बढ़ता है। तो इन इसका बेंटोनाइट का, बेंटोनाइट का वॉल्यूम बहुत चेंज होगा, वॉल्यूम बहुत ज्यादा बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, ठीक है, बेंटोनाइट का। ऐसी आपके पास एक ब्लैक कॉटन सॉइल होती है, उसमें भी मॉन्टमोरिलोनाइट मिनरल होता है। ओके, ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं। यहां पर जल्दी से मैच द फॉलोइंग कर दो। आपको पहले दिन बताया था, पहले दिन बताया था दोस्तों, जल्दी से सब के सब। भाई लेकेस्ट्रीन सॉइल क्या होती है, जो डिपॉजिटेड बाय होती है, डिपॉजिटेड बाय, डिपॉजिटेड बाय, अच्छा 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 अच्छा, अच्छा, यहाँ पे विंड कर दो, यहाँ पे लेक कर दो। लेकेस्ट्रीन सॉइल क्या होती है, deposited by lake. Alluvial soil क्या होती है, जो डिपॉजिटेड बाय रनिंग वाटर। और मरीन सॉइल क्या होती है, डिपॉजिटेड बाय सी। एओलियन क्या होता है, डिपॉजिटेड बाय, एओलियन क्या होता है, डिपॉजिटेड बाय विंड। और अलूवियल क्या होती है, transported by running water like river, running water like river, ये होता है अलूवियल। अब नीचे देखते रहना, ठीक है। तो आपके पास हो गया 3 2 1 4, बी ऑप्शन, ठीक है।
ठीक है, लेकेस्ट्रीन होती है जो सॉइल बनती है पत्थर के टूटने से और फिर उसको लेक डिपॉजिट करवा देता है। अलूवियल होती है कि पत्थर के टूटने से वेदरिंग तो हो गई, डिसइंटीग्रेशन तो हो गया, लेकिन अलूवियल सॉइल को कौन ले जाता है? रिवर। एओलियन सॉइल को पत्थर के टूटने से सॉइल तो बन गई, पत्थर के टूटने से सॉइल तो बन गई, लेकिन विंड ले जाएगा उसको। मरीन को पत्थर के टूटने से सॉइल तो ले गई, लेकिन सी वाटर उसको डिपॉजिट करवा देगा। एमएसक्यू क्वेश्चन आ चुका है इसी के बीच में, बहुत मुश्किल भी नहीं है ये, मैं तो कहूंगा एवरेज से भी आसान है। और आप सब बच्चों के लिए जो लगातार मेरा वीडियो देख रहे हैं उनके लिए कुछ भी नहीं होगा। नरेश मीना वो असाइनमेंट में आपको लिख के दे दूंगा, मैं असाइनमेंट में आपको दे दूंगा मैं, ओके जल्दी से, और एक नहीं ज्यादा एग्जांपल दे दूंगा, एक बार मेरे को यूट्यूब पर याद भी दिला देना, नो टेलीग्राम पर याद भी दिला देना, सिविल बाय अभिनव सर पर। ओके, इसके बाद a soil has 28 gram of soil solids. ये सॉइल है, इसमें कुछ सॉलिड है, इसमें कुछ है वाटर, इसमें कुछ है एयर, ठीक है। आप कहीं भी लिख सकते हैं वेट, कहीं भी लिख सकते हैं वॉल्यूम, जनरली राइट साइड में वेट लिख देते हैं, लेकिन कोई ऐसा कोई रूल नहीं है। 28 ग्राम है इसमें सॉलिड्स, 10 क्यूबिक मीटर है वॉइड्स है, 10 क्यूबिक मीटर के आपके पास वॉइड्स हैं, एयर और वाटर दोनों मिला के वॉइड्स होता है भाई। 9 ग्राम ऑफ वाटर है, वाटर है 9 ग्राम, एयर तो जीरो ही होगा भाई, एयर तो जीरो मान के चलते हैं। स्पेसिफिक ग्रेविटी है 2.7, ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी है 2.7। सबसे पहले वाटर कंटेंट, वाटर कंटेंट क्या होता है? Weight of water by weight of solid, बिल्कुल सही, ए में कोई भी दिक्कत नहीं है, ए में कोई भी दिक्कत नहीं है। रंजन अभी कभी थोड़े दिन पहले ही तो ऋचा मैम ने लिया था एनवायरमेंट, ओके, इससे जस्ट पहले। इसके बाद वॉइड रेशियो आपके पास क्या है? वॉइड रेशियो होगा volume of voids by volume of solid. तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स तो आपके पास 10 है, सॉलिड का वॉल्यूम कितना होगा? इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, इसका वॉल्यूम कितना होगा? मास बाय डेंसिटी। तो इसका मास कितना है भाई? 28, डेंसिटी कितनी है? 2.7 टाइम्स ऑफ वाटर, मतलब कि 1 ग्राम की बात है ना, ग्राम और सीसी की बात हो रही है ना, तो आपके पास डेंसिटी कितनी होगी? 1 ग्राम पर सीसी। तो ये है आपके पास वाटर का वॉल्यूम, तो मास बाय डेंसिटी। तो वॉइड रेशियो क्या हो गया? Volume of voids 10 by volume of solid, 10 divided by 28 by 2.7। तो ये 10 इंटू 2.7 बाई 28, बिल्कुल सही, कोई दिक्कत ही नहीं भाई, कोई दिक्कत ही नहीं बी में। फिर degree of saturation, degree of saturation क्या होता है? Volume of water by volume of voids. अच्छा जी, अब टोटल वॉइड्स तो 10 थे, लेकिन इसमें वाटर कितना है? वाटर का वजन कितना है? 9, और वाटर की डेंसिटी कितनी होती है? 1 ग्राम पर सीसी। तो इस 10 में से 9 ये था और ये 1 था, इस 10 में से 9 ये था और 9 ग्राम है, डेंसिटी 1 ग्राम पर सीसी होती है, तो 9 ये था, 1 था, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना हो गया? 9 बाय टेन, तो nine by ten into two point seven तो गलत हो गया भैया। नरेश मीना सी कहां से आ गया? नरेश मीना सी कहां से आ गया? नरेश जी, नरेश जी सी कहां से आ गया? इसके अंदर पोरोसिटी, पोरोसिटी क्या होगा? पोरोसिटी आपके पास होगा volume of voids by total volume. तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स है ten divided by total volume. Total volume कितना है? Ten plus twenty eight divided by two point seven, ये है टोटल वॉल्यूम। इसमें से टू पॉइंट सेवन मल्टीप्लाई कर दो तो ऊपर टू पॉइंट सेवन बचेगा, नीचे ट्वेंटी एट, और ये बिल्कुल सही भाई, बिल्कुल इसमें टू पॉइंट सेवन मल्टीप्लाई कर दो, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी टू पॉइंट सेवन मल्टीप्लाई कर दो तो ये यही बन जाएगा। बेहतरीन ए बी डी, बेहतरीन क्वेश्चन यार, A B D M S Q. मजा आया कि नहीं आया? मजा आया कि नहीं आया भाई? कमेंट बॉक्स में बोलना भाई, कमेंट बॉक्स में बोलना भाई, कमेंट बॉक्स में बोलना भाई, कमेंट बॉक्स में बोल दो प्लीज, कमेंट बॉक्स में बोल दो। और एक आगे तो बेहतरीन क्वेश्चन कराऊंगा, उसमें पहले तुम्हें बेवकूफ बनाना है मेरे को, उसमें पहले मेरे को तेरे को बेवकूफ बनाना है, गच्चा देना है, गच्चा। ओके, ये तो लल्लू क्वेश्चन है, जल्दी से कर दो। ये लल्लू है, ये लल्लू है भाई, जल्दी से कर दो। जब तक मैं पानी पीऊं, पानी का घूंट मेरा नीचे हो, तब तक आपका आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। और वीडियो को शेयर कर देना यार हर जगह। रंजन जी बोल रहे हैं पोरोसिटी अगेन। भाई रंजन क्या दिक्कत है? Volume of voids दस by total volume, total volume क्या है? दस प्लस ये, ये वॉइड्स का और ये सॉलिड का, टू पॉइंट सेवन मल्टीप्लाई कर दिया तो यही आ जाएगा। ओके, रिचा मैम आ चुकी है एक बार, एक बार सबके सब कमांडोज, सबके सब चैंपियन, रिचा मैम के लिए हार्ट साइन बना देना, रिचा मैम का स्वागत कर दो, वेलकम सबके सब रिचा मैम के लिए फटाफट से सारे कमांडोज, सारे champions. This is my first, should I watch the previous videos और कंटिन्यू विद धीरज? अभी तो इसी वीडियो के साथ कंटिन्यू कर लो, समझ लो क्या खेल खेला है हमने इससे पहले, क्या क्या चीजें पढ़ी हैं। उसके बाद क्योंकि कल छुट्टी है, मेरी क्लास नेक्स्ट होगी फोर्थ को, नेक्स्ट होगी सेवंथ को, तो फोर्थ के पहले इनफ टाइम है, तीनों के चारों लेक्चर देख लेना। असाइनमेंट के साथ पीडीएफ मैंने अपने टेलीग्राम पर देख रखी है, लेकिन आज आप इसमें कंटिन्यू कर लो, ठीक है। चलो ये तो लल्लू क्वेश्चन है यार, less than point zero zero two clay होता है, बच्चे बच्चे को पता है। बच, ये पता कितने नंबर का आएगा GATE में? आज एक नंबर का भी नहीं, पॉइंट टू फाइव, आधे नंबर का आएगा, आधे नंबर क्वेश्चन नहीं होता है, किसी और एग्जाम में आ सकता है। पॉइंट जीरो सेवन फाइव से फिर point zero zero two, point zero seven five M को सेवेंटी फाइव माइक्रोन भी बोलते हैं। तो ये कौन सा है? यहां से लेके पॉइंट जीरो टू सिल्ट होता है, फोर, ठीक है। इसके बाद 80 एम से 4.75 एम तक क्या होता है, ग्रेवल, और 4.7 से ये क्या होता है, कहाँ गया, सैंड। अब अपना आप कर लो कौन जो भी है, आप देख लो कौन सा आ रहा है। मैं ये करके दिखाऊं क्या, ये फिफ्थ आ रहा है, फिर फोर्थ आ रहा है, फिफ्थ फोर्थ फिर वन फिर टू, फिफ्थ फोर फिर वन टू। अब ये तो खुद देख लिया करो यार, ये तो खुद देख लिया करो। सौरभ गुप्ता, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, फटाफट से यार एक बार सारे भाई, कुछ इज्जत है तुम्हें फैकल्टी की नहीं है मेरी, तो मैं बोल रहा हूँ मैडम को एक बार सबके सब स्वागत कर दीजिए, वेलकम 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 लिख के। इज्जत ही नहीं है मतलब यार अभिनव नेगी की तुम्हारी नजरों में। <clears throat> ओके, इज्जत नहीं कर रहे हो यार। चलो चलो सी थ्री जो भी है यार। अच्छा ये है एक मजेदार क्वेश्चन, देखता हूँ आप पहले करते हो कि मैं पहले करता हूँ। देखते हैं कि आप पहले करते हो कि मैं पहले करता हूँ। देखते हैं चैलेंज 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 चैलेंज, आप पहले या मैं पहले, आप पहले या मैं पहले, आप पहले या मैं पहले। सॉइल सैंपल देखो, बहुत सारे बच्चे ना जो पहली बार मेरे को देखते हैं ना, अरे ये क्या है, ये कोई पढ़ा रहा है क्या, ये तो एक्टिंग कर रहा है, अरे ये पढ़ा रहा है, ओवर एक्टिंग कर रहा है। अरे भाई मैं ओवर एक्टिंग करूं, मैं चश्मा पहन के आऊं ना पहन के आऊं, मैं चश्मा ऐसे पहनूं, है ना, मैं चश्मा ऐसे पहनूं, मैं चश्मा ऐसे पहनूं, मैं कुछ भी करूं, उससे तुम्हें क्या मतलब है। वो मेरे पढ़ाने का स्टाइल है, जब मैं एंजॉय करता हूं उसको, मेरे कॉन्सेप्ट पसंद आए तो वीडियो देखो, अदरवाइज डिसलाइक कर दो, सिंपल। मेरे कॉन्सेप्ट पे जाओ ना तुम यार, मेरे पढ़ाने के तरीके पे जाओ ना, डिलीवरी पे जाओ ना यार। ओके चलो मजेदार क्वेश्चन देखता हूं। तो तुमने मेरा टाइम वेस्ट कर दिया, तुम आगे निकल गए होंगे मुझसे, तुम मेरे से आगे निकल गए होंगे। Okay, soil sample A and B, ये है ए, ग्रीन रंग का ए है, ठीक है, ग्रीन रंग का ए है, इसका वॉइड रेशियो 0.5 है, मतलब जो सॉलिड होंगे ना ऊपर का वाटर एयर को मैं एक ही बार में वॉइड लिख दे रहा हूं, ये 0.5 है, ठीक है, और टोटल वॉल्यूम है 1.5। तो यार volume of voids by volume of solid है 0.5 और volume of voids plus volume of solid total volume 1.5। तो बताऊं दो इक्वेशन दोनों अननोन बनेंगे, volume of voids by volume of solid 0.5, volume of voids by total volume, volume of voids plus volume of solid total volume 1.5। बताओ ये देखो ये बनेगा, ये 0.5 इसका वॉल्यूम है और 1 इसका है। देखो देखो मैंने दो इक्वेशन दोनों अपने दिमाग में सॉल्व कर दी, तुम भी कर सकते हो। देखो वॉइड्स बाय सॉलिड 0.5 आ रहा है और टोटल सम 1.5 आ रहा है। अब तुम, तुम इसको वो भी कर सकते हो, मतलब क्या कहते हैं उसको इंग्लिश में, कल two equation two unknown solve and get the answer. इसके बाद दूसरी सॉइल है बी, बी को मैं ऐसे लिख रहा हूं, इसका वॉइड रेशियो कितना है 0.7 और टोटल वॉल्यूम 1.7। तो volume of voids by volume of solid ये है 0.7 और volume of voids plus volume of solid है 1.7, तो इसका एक ही कॉम्बिनेशन बनेगा ये। नहीं तो तुम दो इक्वेशन दो अननोन कर सकते हो, तुम दो इक्वेशन दो अननोन कर सकते हो। अब इन दोनों को मिला दिया, टड़क टाक टड़क टाक मिला दिया, मिला दिया इनको दोनों को मिला दिया ऐसा। अब ऐसा मिलाने के बाद जो हमारे पास नई सॉइल बनी, थोड़ी पतली बना रहा हूं, वहां पे जगह आ रहे हैं। सॉलिड और वॉइड्स, यहाँ पे सॉलिड्स, मिट जा भाई, सॉलिड और वॉइड्स। तो सॉलिड चेंज नहीं होता, बच्चे बच्चे को पता है सॉलिड कभी भी चेंज नहीं हो सकता। वन और वन को मिलाओगे तो टू मिलेगा भाई, वन और वन को मिलाओगे टू मिलेगा। और टोटल वॉल्यूम इसका कितना है, three point two, two, three point two है, तो इस ऊपर वाले का कितना है, वॉइड्स तो चेंज हो सकते हैं ना, हवा को तो पिचका सकते हो ना। तो टोटल वॉल्यूम थ्री पॉइंट टू था, ये टू रहना जरूरी है, ये टू रहना जरूरी है, तो ऊपर वाला वन पॉइंट टू होगा। पूछा क्या है, पोरोसिटी, तो पोरोसिटी क्या होगा, volume of voids by total volume. यहां से जो भी आंसर आ रहा है, ए बी सी डी, मेरे को नहीं पता क्या आंसर आ रहा है। मजा आया क्या? नरेश ने मेरे से पहले कर दिया यार। मजा खतरनाक। समझ आया क्या? बैटरी खत्म हो गई भाई यार, बैटरी खत्म हो गई। अरे मेरी नहीं, मोबाइल की, मेरी पढ़ाने में बैटरी खत्म नहीं होती कभी भी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे बच्चा क्वेश्चन है, हटाओ। Partially saturated soil is example of three phase system, सही बात है। पार्शियली में सॉलिड भी रहेगा, वाटर भी रहेगा, एयर रहेगा, सही बात है भाई। Submerged density is equal to saturated density, gamma submerged तो सैचुरेटेड से कम होती है ना, और ये उसमें मल्टीप्लाई करवा रहा है, मल्टीप्लाई करवा रहा है भाई, मल्टीप्लाई ज्यादा करवा रहा है तू, ज्यादा करवा रहा है तू, गलत। Gamma sat into one plus W, हट हट। Void ratio of soil sample divide ratio of volume of voids to volume of solid, और सॉलिड को ही सॉइल ग्रेन्स भी बोलते हैं, सॉलिड को ही सॉइल ग्रेन्स भी बोलते हैं। तो वन एंड थ्री करेक्ट है, टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूं इससे टच्चू टुच्चू मुच्चू क्वेश्चन में। ओके इलेवेंथ, ये खैर श्रिंकेज लिमिट मैंने पढ़ाया नहीं है और इस वाले सेगमेंट में पढ़ाऊंगा भी नहीं, तो इसमें मैं नहीं बता रहा हूं आपको। वैसे आपके between which state of solid is shrinkage limit conceptualize, ये आपके पास होता है सेमी सॉलिड और सॉलिड के बीच में, तो मैं अभी इसमें नहीं बता रहा हूँ आपको, आंसर बता दे रहा हूँ, किसी और वीडियो में कभी और जो सेकंड टाइम सॉइल पढ़ाऊंगा तब बता दूंगा। अच्छा, in 200 gram of wet soil sample, solid water, भाई वेट का मतलब फुल्ली सैचुरेटेड नहीं होता है, तो 200 ग्राम टोटल है, 100 इसमें क्या है, soil particle, soil particle, soil grain मतलब सॉलिड, तो ये रिमेनिंग कितना होगा, सॉलिड वाटर, तो weight of water by weight of solid कितना हो गया, हंड्रेड परसेंट। लल्लू क्वेश्चन है, लल्लू क्वेश्चन है। अभी एक वो वाला क्वेश्चन बताऊंगा, जाल बिछाने वाला, अभी जाल बिछाने वाला क्वेश्चन बनाऊंगा। अच्छा next, consider the following statement, porosity is zero in fully saturated soil. अरे कहां से भाई, फुल्ली सैचुरेटेड में मतलब तुम कह रहे हो, तुम बच्चे को बेवकूफ बना रहे हो, तुम बच्चे को बेवकूफ बना रहे हो कि पोरोसिटी होती है volume of voids by total volume, और जो बच्चा बेवकूफ होगा, जिसने मेरे क्लास नहीं देखा होगा, मेरे क्लास देखने वाला बेवकूफ नहीं होता, ऐसा नहीं कह रहा हूं, बस भावना में समझो, वो समझेगा कि वॉइड्स मतलब होता है एयर, भाई वाटर को भी वॉइड्स कहते हैं, तो वॉइड जीरो नहीं है यहाँ पे, वाटर को भी वॉइड्स कहते हैं, तो जीरो कैसे हो जाएगा भाई?
Dry density is less than the soil solids. Soil solid सबसे ज्यादा डेंसिटी होगी, वो मैथ्स वाला एग्जांपल बताया था ना, विराट कोहली वाला एग्जांपल बताया था ना कि विराट कोहली का एवरेज ज्यादा होगा, पूरी टीम का एवरेज जिसमें उमेश यादव भी आएगा, जिसमें बूमा, बुमराह भी आएगा, जिसमें शमी भी आएगा, उस सबका एवरेज कम होगा। सॉइल सॉलिड्स में तो सिर्फ और सिर्फ सॉलिड का डेंसिटी है, लेकिन सॉइल में तो बेटा हल्का वाला वाटर भी आ गया, एकदम ही टुच्चू मुच्चू वाला एयर भी आ गया, तो उसकी डेंसिटी तो हमेशा कम ही रहेगी। टू सही है। Moisture content can be more than hundred percent बता रखा है भैया, हंड्रेड परसेंट ज्यादा हो सकता है। Drying results in increase the void ratio, कैसे भैया? नहीं कैसे भैया ड्राइंग से वॉइड रेशियो, क्या वो क्या जादू खेल रहे हैं हम यहाँ पर? ओके, तो कौन सा ये two and three, C option, C option. Okay good good good. अच्छा जी, बढ़िया जी, एक क्वेश्चन आया, what are the respective values of void ratio, porosity and saturated density for a soil sample which has saturation moisture content of 20% and specific gravity of 2.6, which has a saturation moisture content of 20%. Okay, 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 okay. मेरे पास गामा सेट होता है G plus S E, S तो वन होगा, one plus E into gamma W. Okay, अच्छा जी, और यहां पर अच्छा सैचुरेशन मॉइस्चर कंटेंट ऑफ 20% और एक रिलेशन होगा S E is equal to W G. जब सैचुरेशन था उस समय आपके पास W कितना था 20% और G कितना था 2.6 इंटू ई, तो यहां से E की वैल्यू आपके पास खुद ही आपने बता दी 0.52। E की वैल्यू 0.5 हुई तो N कितना होता है E अपॉन वन प्लस E, तो 0.52 अपॉन 1.52, ठीक है। तो आपके पास ये शायद 0.34 आ जाएगा, ये आपके पास शायद 0.34 आ जाएगा। इसके बाद गामा सेट होगा G प्लस ई वैल्यू लगा देना, जो भी आंसर आएगा शायद अप्रोक्सीमेटली D आ जाएगा शायद, है ना, जो भी आंसर आएगा टेन लेके। देखो एन ई तो समझा दिया, एन भी समझा दिया, अब इसमें जी पता है, ई पता है, गामा डब्ल्यू पता है, गामा सेट आ जाएगा, शायद डी आता है अप्रोक्सीमेटली। बिल्कुल नरेश मीना, समझे सबके सब। अच्छा ये है जाल, चलो इसका आंसर बताओ, गेट में आया था। अभी तक के सारे क्वेश्चंस कोई भी गेट में नहीं आए थे, वो मेरे खुद के क्वेश्चंस थे या कि मैंने कहीं से कॉपी किए हैं किसी other than PYQ, other than previous question. ये गेट का क्वेश्चन है, 2 मार्क्स में आया था, गेट का क्वेश्चन है, 2 मार्क्स में आया था। करो, समझाऊं, समझाता हूं, समझाता हूं। जाल है ये, जाल क्या है कि मेरे को एम्बैंकमेंट बनानी है जिसका वॉल्यूम है 5000 मीटर क्यूब। यहां पे मेरे को बनानी है एम्बैंकमेंट जिसका वॉल्यूम है 5000 मीटर क्यूब, ठीक है। अब यहां पे 5000 मीटर क्यूब बनाना है और डेंसिटी बनानी है 16.2, टारगेट डेंसिटी 16.2 बनानी है, समझना, टारगेट डेंसिटी बनानी है 16.2।
ठीक है। अब ये करने के लिए यहाँ पे 5000 का वॉल्यूम जिसकी टारगेट डेंसिटी 16.2 होगी, ये करने के लिए मेरे पास क्या-क्या चीजें हैं, तीन साइट हैं एक्स वाई जेड, ठीक है, और वॉइड रेशियो उन सब का दे रखा है point six, point six four, point six seven. अच्छा, स्पेसिफिक ग्रेविटी है 2.7, और अगर cost of transportation पर KG is twice the cost of excavation, cost of excavation मान लो, कॉस्ट ऑफ एक्सकवेशन मान लो अल्फा पर मीटर क्यूब, तो cost of transportation पर केजी इज ट्वाइस, तो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आपके पास 2 अल्फा है पर केजी। अगर 1 मीटर क्यूब की सॉइल को आपको ट्रांसपोर्टेशन में अल्फा लग रहा है, सॉरी एक्सकवेशन में उसको खोदने में अल्फा लग रहा है, तो कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आपके 2 अल्फा है। तो इनमें से सबसे इकोनॉमिकल साइट कौन सी होगी, ये कमेंट बॉक्स में पूछा है। डी बच्चे बता जवाब दे रहे हैं, अलग अलग बच्चे, जल्दी से मेरे को इसका आंसर एक बार बता दो फटाफट से। अब देखो ये है जाल, हा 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 हो गया, एसएमएस में लिखते ना भाई। इसका आंसर बताऊं क्या है? इसका आंसर है एक्स, हटाओ, इसका आंसर है एक्स। ये क्वेश्चन था ही नहीं, देख नहीं रहे मैंने मिटा के देखो चेंज किया है। अरे इसको क्या सॉल्व कर रहे हो? ट्रांसपोर्टेशन का सबसे कम पैसा कहां से आएगा? सबसे कम किलोमीटर ये दूरी है, सबसे कम ये है एक्स, ट्रांसपोर्टेशन के हिसाब से एक्स है। और सबसे ज्यादा माल कहां है? सबसे ज्यादा सॉलिड, सॉलिड तो सेम कराओगे ना, जब मैंने क्या था पहले चैप्टर में यार तुमको, जब भी तुम ट्रांसफर कराते हो तो सॉलिड सेम रहते हैं। यहां का वॉइड रेशियो सबसे कम है, यहां का वॉइड रेशियो सबसे कम है 0.6, तो यहां पर सबसे ज्यादा माल है, वॉइड्स कम है, यहां के तो वॉइड ज्यादा है 0.64 0.7, तो यहां में माल भी सबसे ज्यादा आ रहा है कि मतलब जब मैं 1 मीटर क्यूब सॉइल उठाऊंगा तो सॉलिड सबसे ज्यादा आएंगे, यहां से सबसे ज्यादा सॉलिड आएंगे क्योंकि हम वॉइड्स कम है और ट्रांसपोर्टेशन भी कम है, तो एक्स आंसर हो गया ना यार। और सब उसके बाद सबसे खराब हो गया वाई, ट्रांसपोर्टेशन भी सबसे दूर ही है, सबसे ज्यादा पैसा लगेगा ट्रांसपोर्टेशन में भी, और सबसे कम माल भी आएगा, ज्यादा माल ले जाना पड़ेगा, ज्यादा ट्रक ट्रांसफर कराने पड़ेंगे क्योंकि वॉइड रेशियो 0.7 है, तो इसका आंसर तो एक्स होगा। ये क्वेश्चन था ही नहीं, ये क्वेश्चन था ही नहीं गेट में, तो मैंने चेंज किया है। क्वेश्चन ये था, ये क्वेश्चन था। अब करो let cost of excavation is alpha per metre cube, तो cost of transportation is 2 alpha पर केजी। ये था क्वेश्चन। अब क्वेश्चन समझ गए होंगे। अब देखो यहां पे तुम साइट एक्स को इतना अच्छा नहीं बोल सकते हो क्योंकि साइट एक्स से, साइट एक्स से माल तो सबसे ज्यादा मिल रहा है, वॉइड रेशियो 0.6 है, माल सबसे ज्यादा मिल रहा है, लेकिन ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट ज्यादा लग रही है 140 किलोमीटर। तो ये आया था असली में क्वेश्चन यार, ये आया था असली में क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट तो कम लिए लग रही है, 80 किलोमीटर है, लेकिन यहाँ पे माल कम आएगा, ट्रक ज्यादा ले जाने पड़ेंगे, ट्रक ज्यादा ले जाने पड़ेंगे, समझ रहे हो? तो ये है क्वेश्चन। अब यहाँ पे कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, यहाँ पे कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। ओके, अब यहाँ के वॉल्यूम कितना है भैया? यहाँ का वॉल्यूम है 5000 मीटर क्यूब और टारगेट डेंसिटी है 16.2। तो भाई देखो, देखो और समझो, गामा डी कितना होता है? Weight of solid by volume. Volume कितना है? 5000। भाई वेट ऑफ सॉलिड आपके पास है और वॉल्यूम कितना है आपके पास? 5000। तो यहां से वेट ऑफ सॉलिड आ जाएगा और आपके पास वॉल्यूम ऑफ सॉलिड कितना रहेगा? वेट ऑफ सॉलिड यहां से आ जाएगा। वॉल्यूम ऑफ सॉलिड कितना रहेगा? Weight of solid divided by density of solid, that is G times of gamma W. तो यहां से आपके पास वेट ऑफ सॉलिड आएगा, वेट ऑफ सॉलिड यहां पुट करोगे, जी पता है, गामा डब्ल्यू पता है, तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड आपके पास आएगा 3000। और सॉलिड कभी भी चेंज नहीं होते हैं, सॉलिड कभी भी चेंज नहीं होते हैं। ओके, और देखो भाई एक और चीज समझो, कभी भी सॉइल में तुम्हारे पास ये सॉलिड है और ऊपर का वाटर और एयर को मैं वॉइड्स बोल रहा हूँ, वाटर और एयर को मैं वॉइड्स बोल रहा हूँ। तो अगर ये वी एस है तो ये ई वी एस होता है, बताया था, बताया था। और टोटल वॉल्यूम, इधर भी वॉल्यूम ही लिख रहा हूँ, लेफ्ट में भी वॉल्यूम, इधर भी वॉल्यूम लिख रहा हूँ। टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा? V S into one plus E, ये टोटल वॉल्यूम हो जाएगा। और वी एस सेम रहेगा क्योंकि सॉलिड सेम रहता है, वी एस सेम रहेगा क्योंकि सॉलिड सेम रहता है। अब मैं एक्स की बात करता हूं, तो एक्स में जब मैं बात करूंगा तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड ये तो कांस्टेंट रहेगा, दैट इज 3000, और 1 प्लस ई ये टोटल वॉल्यूम रहेगा, तो ये हो जाएगा 3000 इंटू वन प्लस पॉइंट सिक्स, तो ये हो जाएगा 4800। तो एक्स से मेरे को इतनी उठानी है, ठीक है। वाई से मैं करता हूं तो ये हो जाएगा 3000, वॉल्यूम ऑफ सॉलिड कांस्टेंट रहेगा, जो यहाँ पे सॉलिड है वो यहाँ पे भी सॉलिड रहा होगा, ट्रांसपोर्टेशन में सॉलिड चेंज नहीं होता। तो वाई पे ये रहेगा वन प्लस पॉइंट सेवन, तो ये रहेगा one point seven into three, इक्यावन सौ। ओके, इसी तरीके से जेड पे रहेगा 3000 इंटू वन पॉइंट सिक्स फोर, जिसकी वैल्यू 4920 आएगी, जिसकी वैल्यू 4920 आएगी। अब मैं पैसे की बात करता हूं भैया, माल की बात, माल की बात करते हैं। तो माल की बात जब होगी तो एक्स से कितना पैसा लगेगा? <coughs> देखो कितना सॉलिड उठाना है, कितना वॉल्यूम उठाना है आपको वहां से, एक्स से 4800, एक मीटर क्यूब के लिए अल्फा लग रहा है तो कितना लगेगा? 4800 अल्फा। अच्छा, एक किलोमीटर के लिए कितना लग रहा है? 2 अल्फा, एक, अच्छा नहीं, एक 2 अल्फा पर केजी। कॉस्ट ऑफ एक्सकवेशन आपके पास, cost of transportation per KG is twice the cost of excavation per metre cube. Cost of transportation per metre cube ही होगा वो, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन अच्छा पर किलोमीटर है वो, पर किलोमीटर है, केजी नहीं पर किलोमीटर है, ऑफ 1 मीटर क्यूब। तो इसमें ये तो आपके पास 4800 आपने निकाला और कॉस्ट ऑफ एक्सकेवेशन अल्फा था तो इतने का इतना अल्फा रह गया। कितने किलोमीटर था? 140, तो ये किलोमीटर है भाई, तो एक किलोमीटर के लिए ए, ए, 2 अल्फा, तो 140 के लिए 280 अल्फा, तो ये पैसा आ गया। ऐसी वाई से पैसा निकाल लो, वाई से कहां गया, वाई से कहां गया, वाई से टोटल वॉल्यूम कितना निकला 5100, एक मीटर क्यूब के लिए अल्फा, तो 5100 के लिए 5100 अल्फा प्लस किलोमीटर कितना है वाई से 80, तो 160 अल्फा। ऐसी जेड से कितना वॉल्यूम निकला जेड से 4920, तो खोदने का पैसा इतना और ट्रांसपोर्टेशन का 100 किलोमीटर है तो 200 अल्फा। इन सबको करोगे तो एक्स की वैल्यू सबसे कम आएगी, इन तीनों को ऐड करोगे। समझे? एक बार कमेंट बॉक्स में सबके सब बता देना भाई लोग, सब के सब कमेंट बॉक्स पर बता देना कि समझे कि नहीं समझे। एवरीबॉडी, मजा आ गया क्या यार, मजा आ गया क्या यार? जल्दी से जल्दी से जल्दी से। ओके, पूरे तार खोल दिए, पूरे तार खोल दिए। ओके, इसके बाद ये वाला क्वेश्चन है। अच्छा, पहले आप उसकी डेंसिटी निकाल लो। तो मास कितना था 1.980 और वॉल्यूम कितना है 0.001, 0.001। तो यहां से रो टी की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, यहां से रो टी की 1980 आ गया, 1980 केजी पर मीटर क्यूब। ऐसी रो डी भी निकाल लो, रो डी कितना होगा, ड्राई होने के बाद मास कितना है 1.8000 और वॉल्यूम सेम है 0.001, तो रो डी आ जाएगा 1800 केजी पर मीटर क्यूब। ये आ गया। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं यहां से। तो रो डी जो होता है वो rho T upon one plus W होता है। रो टी निकाल लिया, रो डी निकाल लिया, तो यहां से वाटर कंटेंट मैंने आप पहले से निकाल रखा था कि आपके टाइम वेस्ट ना हो। वाटर कंटेंट आएगा 0.1। अच्छा, एक और फॉर्मूला होता है रो डी का, G rho W one plus E. Rho W बच्चे बच्चे को पता है 1 ग्राम पर सीसी। रो डी मैं निकाल चुका हूं 1800, जी क्वेश्चन में दे रखा है 2.7, एक ही चीज अननोन है, एक इक्वेशन एक अननोन, ई आ जाएगा 0.5, ई आ जाएगा 0.5, एक इक्वेशन एक अननोन। बेहतरीन तरीके से आगे चलते हैं। डिग्री ऑफ सैचुरेशन पूछ रहा है तो S E is equal to W G, G question में दे रखा है, डब्ल्यू यहां निकाल दिया, ई यहां निकाल दिया, यहां से एस की वैल्यू आपके पास आ जाएगी 0.54, that is C option.
That is C option. समझे क्या? बेहतरीन तरीके। और ये होमवर्क है, इसका आंसर देखो मैंने पहले ही होमवर्क कर रखा है सारा, अब मैंने अपना होमवर्क कर रखा था कि बच्चों का मैं वहां पे लिखूंगा, क्लास के दौरान ये लिखूंगा तो टाइम वेस्ट होगा, मैंने पहले ही ये सब कर रखा है, होमवर्क है। ये क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन नंबर 17 का राम, नरेश, आरना, आ, सब के सबको कमेंट बॉक्स पे लिखना है इसका आंसर, ठीक है। सबके सबको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पर लिखना है, वीडियो के बाद कमेंट बॉक्स पर। अब नेक्स्ट क्लास होगी फोर्थ मई को सीव एनालिसिस, फोर्थ मई को नेक्स्ट क्लास होगी that will be sieve analysis. कोई दिक्कत किसी को टेलीग्राम पर मैं आपको अपना लिंक भी दे देता हूं, ये मेरा टेलीग्राम है सिविल बाय अभिनव सर, ठीक है, सिविल बाय अभिनव सर ये आपका टेलीग्राम है। और यहाँ पे मैं पीडीएफ आपको असाइनमेंट, आज का असाइनमेंट दे देता हूँ, इस असाइनमेंट को सॉल्व कर लेना आप, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ओके, अभी तक जितनी भी क्लास मैंने ली हैं सब में आपको असाइनमेंट दिया है, ये मैंने एक नया फीचर इस बार से आपके साथ किया है, ठीक है। ठीक है, तरुण का मैसेज भी आ रखा है सिविल बाय अभिनव सर में कि मेरे को अभी पता चला, आपके असाइनमेंट सॉल्व करके दे दूंगा, ठीक है तरुण, ठीक है। तो ये मैंने आपको दे दिया असाइनमेंट, टेलीग्राम पर आ गया होगा। तो इसमें मैं नया स्टार्ट क्या कर रहा हूँ, डेली असाइनमेंट देना मैं लगा हूँ कि जो पढ़ा रहा हूँ उसकी पीडीएफ तो देता हूँ, सब देते हैं जो पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैं असाइनमेंट भी दूंगा उस पर्टिकुलर वीडियो से रिलेटेड। यदि अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबके सब चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि सिविल के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन होने वाला है। चाहे वो टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स हो, चाहे वो प्रैक्टिस हो, चाहे वो इंजीनियरिंग सर्विसेज के करंट अफेयर्स हो, चाहे वो आपके पास इंपॉर्टेंट अपडेट रिगार्डिंग नोटिफिकेशन हो, सब के सब आपको यहां पर मिल जाएगा। और दोस्तों बार्क से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रिसर्च करके मैंने बनाई है, कट ऑफ दे रखे हैं सारी ब्रांचेस के, आप वो वीडियो देख लेना, चाहे आपने बार्क नहीं भी दिया अगले साल देने वाला, देख लेना बस वो वीडियो, क्योंकि उससे एक, एक मिनट पांच सेकंड की वीडियो बनाई है, इसी चैनल पे अभी मिल जाएगी आपको, क्योंकि उससे आपको ये पता चल जाएगा कि अगले साल एफर्ट कितना डालना है, ठीक है। गेट के थ्रू क्या कट ऑफ गई है, बार के रिटर्न एग्जाम के थ्रू कट ऑफ क्या गई है, वो आपको एक आइडिया होगा। वो कट ऑफ आपको इजीली नहीं मिलेगी साइट पर, क्योंकि वो कट ऑफ उसी को दिख रही है जिस बच्चे के पास यूजर आईडी पासवर्ड है, जिसने एग्जाम दिया था। तो वो सारी ब्रांचेस के लिए, आपके सिविल के लिए भी वो हम वीडियो बनाई है, उसको देख लेना, आज ही बनाई है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। बहुत जल्द मैं अभिनव नेगी आप सबसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप रखिए अपना सबका ध्यान। और दोस्तों इसी के साथ मैं लेता हूं अलविदा। थैंक यू, टेक केयर, शुभ रात्रि।